कई बच्चे ऐसे हैं जो अपनी मनमानी करते हैं, अपने माता पिता की बात को बिल्कुल नहीं सुनते हैं। इसके पीछे क्या कारण है और क्या-क्या उपाय करके उनको ठीक किया जा सकता है?
बेटा, ये जो तुमने सवाल किया है, लगता ये एक जैसा है, लेकिन ये सही मायने में बहुत बड़ा है।
जी।
एक वो बच्चे होते हैं जो हाइपर होते हैं, वो भी माँ बाप की नहीं सुनते। एक वो बच्चे होते हैं जो ज़िद्दी होते हैं, समझे, वो भी माँ बाप की नहीं सुनते। बहुत सारे बच्चे चिड़चिड़े होते हैं जो माँ बाप की बात सुनना ही नहीं चाहते, ठीक है। फिर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि जो ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, समझे, वो भी नहीं माँ बाप की सुनना चाहते।
हम्म।
तो ये एक कैटेगरी नहीं है, ये बहुत तरह की कैटेगरी है, समझ गए ना।
जी।
इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं जिनमें बहुत उतावलापन है, इसे कहते हैं मंगल का खराब होना।
जी। हम्म।
और ये जो मंगल का खराब होना होता है बेटा, ये मंगल जब नीच का हो तो बच्चे के हर वक्त वो कुछ ना कुछ नया करता रहता है, और उसे एक काम से हटाओ उसने दूसरा भी कोई कोई ना कोई गलत काम ही करना होता है। कभी यहाँ से चीज़ उठाएगा, फोड़ेगा, ये सारी चीज़ें ही वो करता है। और ऐसे बच्चे पहले तो बहुत उतावले होते हैं, बाद में धीरे धीरे करके ऐसे हो जाते हैं कि उनको कुछ कहो वो बहुत ही आराम से रिएक्ट करते हैं और जवाब पूरा नहीं देते, यानी कि पहले एक सीन बाद में दूसरा सीन, ये बड़े होने के बाद होता है।
हम्म। जी। जी।
तो ये मंगल जिनका खराब होता है उनकी पहचान क्या होती है? उनको डर लगता है, अकेले में कहीं रह नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, ठीक है। घर वालों के साथ ये बिल्कुल शेर होते हैं, इनको नई नई चीज़ों का शौक भी होता है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है।
जी।
और अगर इनको सही ढंग से ट्रेनिंग ना दी जाए, चाहे वो संस्कारों की, चाहे वो पैसा खर्चने की, चाहे दुनिया के आचार विचार व्यवहार की, समझे, तो ये बहुत तकलीफदेह हो जाते हैं। तो इसलिए इनको ट्रेनिंग मस्ट है। तकलीफ तो होनी है जब मंगल खराब है तो, ठीक है। लेकिन इसके साथ में अगर हर मंगलवार को आठ गुड़ की रोटी तंदूर में लगवा के कुत्ते कौवों को डाली जाए, चांदी का चकोर टुकड़ा बच्चे की जेब में रखा जाए या गले में लटकाया जाए, ठीक है, और मंगलवार के दिन प्रसाद मंदिर में चढ़ा करके वो बांटा जाए, तो इन बच्चों को बहुत बहुत आराम मिलने लगता है।
हम्म।
इन बच्चों को अभक्ष्य सेवन नहीं करने देना, कहने का मतलब किसी भी तरह का मांस वगैरह का प्रयोग ये जितना ज़्यादा करेंगे ये उतने ही हाइपर होंगे, समझ गए। तो इनकी उस चीज़ पे भी कंट्रोल करना है। इन बच्चों में एक और चीज़ होती है, बहुत गहराई से बात को समझना इनके बस की बात नहीं होती, तो इसीलिए इनको डांट फटकार के नहीं, इनको प्यार प्यार से जब समझाने की कोशिश करते हैं, एक्स्ट्रा टाइम थोड़ा इनको दे करके इनको समझाने की कोशिश करोगे, यही आगे चल के बहुत काबिल भी बन जाते हैं। तो इन बच्चों के लिए ये करना चाहिए।